हेलो माय डियर स्टूडेंट, बेटा ऐसे बच्चे जो फर्स्ट टाइम आज हमारी क्लास देख रहे हैं, तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि हम यहां पर करेंगे क्लास नाइन्थ का कंप्लीट सिलेबस जो कि होने वाला है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। मैं दूंगा आपको पूरी की पूरे चैप्टर्स की पीडीएफ, मैं कुछ लूंगा बेटा आपकी लाइव क्लासेस जहां आपके डाउट क्लियर किए जाएंगे, और साथ में बेटा मैं आपको दूंगा रिकॉर्डेड क्लास, जैसे कि रिकॉर्डेड क्लास है, हर चैप्टर की बेटा आपको क्लास मिलेगी, टुकड़ों में क्लास दूंगा बेटा, यानी कि एक चैप्टर की पूरी एक क्लास नहीं बनाऊंगा, एक चैप्टर के टॉपिक होंगे, पहले टॉपिक की क्लास, दूसरे टॉपिक की क्लास, तीसरे टॉपिक की क्लास बेटा। इससे फायदा क्या होगा, छोटी छोटी क्लास होंगी, आप आसानी से उन क्लासेस को पढ़ सकते हैं मेरे बच्चे, ठीक है। और उसके अलावा मैंने बोला कि अब से ट्यूशन लगाने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि कंप्लीट सिलेबस बेटा मैं आपको कराऊंगा, ये मेरी गारंटी है। घबराना नहीं है कि सर क्लास नहीं आ रही है, सर लेट हो रहा है, मेरी जिम्मेदारी है कि आपके एग्जाम से पहले आपको कंप्लीट सिलेबस, साथ में आपका क्या कराऊंगा बेटा, मैं रिवीजन कराऊंगा। उसके लिए आपको क्या करना है, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना है, कॉल नहीं करनी, सिर्फ व्हाट्सएप पर मैसेज करना है कि सर हमें हमारे ग्रुप में ज्वाइन कर लो, हम नाइन्थ क्लास में पढ़ते हैं, मैं गर्ल्स हूं मुझे गर्ल्स के ग्रुप में ज्वाइन कर लो, मैं बॉयज हूं मुझे बॉयज के ग्रुप में ज्वाइन कर लो। चलिएगा बेटा, तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं चैप्टर फर्स्ट, उसका आज है पार्ट फर्स्ट, जिसमें हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जो एग्जाम के अंदर आएगा ही आएगा। सर क्या आएगा बेटा, एग्जाम में आएगा लेखांकन और पुस्तपालन। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिन्हें पता होगा, बहुत अच्छी बात है, वो भी मेरी बात सुने और देखो कितना आनंद आएगा। और कुछ ऐसे बच्चे हैं जो बेचारे थोड़े से धीरे से समझते हैं, घबराते हैं, उन्हें तो भैया समझ में आ ही जाएगा। तो सबसे पहले बात करेंगे, इसमें इंपॉर्टेंट शब्द है जिसका नाम है पुस्तपालन। क्या नाम है बेटा? पुस्तपालन। अब ये पुस्तपालन होती क्या चीज है, देखो नाम से नजर आ रहा है पुस्तपालन, पुस्तकों को पालना, पुस्तकों को पालना। कहोगे सर हमने तो सुना है मुर्गी पालन, हमने सुना है बकरी पालन, हमने सुना है ये पालन वो पालन, ये पुस्तपालन नहीं सुना। तो बेटा बताता हूं ये पुस्तपालन है क्या, पुस्तकों को पालना कैसे है। तो भैया देखो होता क्या है पुस्तपालन के अंदर, हमारी कंपनी के अंदर जितने भी वित्तीय लेन देन होते हैं, कहोगे सर लेन देन तो सुना है, लेना देना, वे वित्तीय लेन देन क्या होता है बेटा? ऐसे लेन देन जहां पर पैसा शामिल हो, धन शामिल हो, तो बोलते हैं वित्तीय लेन देन। तो एक कंपनी में, एक बिजनेस में, एक व्यवसाय में जितने भी पैसे का लेन देन होगा, उन सभी लेन देनों को मैं क्या करूंगा, क्रमबद्ध, क्रम के अनुसार, पहले दिन जो लेन देन हुए, दूसरे दिन जो लेन देन हुए, तीसरे दिन जो लेन देन हुए, सभी वित्तीय लेन देन को क्रमबद्ध तरीके से मैं एक पुस्तक में लिख लूंगा।
मैं एक पुस्तक में क्या लिख लूंगा, लिख लूंगा। और वित्तीय लेन देन को क्रमबद्ध तरीके से पुस्तकों में लिखना ही कहलाता है पुस्तपालन। तो पुस्तपालन क्या हुआ, देखो कितना सिंपल था, तीन पॉइंट में पुस्तपालन समझ गए। पुस्तपालन व्यवसाय के वित्तीय लेन देन को क्रमबद्ध तरीके से पुस्तकों में लिखने को कहते हैं, या पुस्तकों में क्रमबद्ध तरीके से वित्तीय लेन देन को लिखना पुस्तपालन कहलाता है। सर ऐसा क्यों करते हैं? इसके पीछे दो कारण हैं। पहला कारण, ताकि हम अपने लेन देन को भूल ना जाएं। देखो सीधी सी बात है, मैं रोज हजार बार सामान बेचूंगा, हजार बार सामान खरीदूंगा, अगर मैं नहीं लिखूंगा तो क्या होगा, मैं तो भूल ही जाऊंगा भाई। उसके अलावा मुझे लाभ हानि भी तो ज्ञात करनी है कि मुझे कितना लाभ हुआ, मुझे कितनी हानि हुई, तो कैसे पता लगेगा? अगर मैं बेचता रहूंगा बिना लिखूंगा, लिखूंगा ही नहीं, तो मुझे लाभ हानि का कैसे पता लगेगा? ताकि मैं लाभ हानि का पता लगा सकूं, ताकि मैं उससे भूल चूक ना हो, ताकि मेरे साथ धोखा ना हो। तो इसलिए हम क्या करते हैं, सारे वित्तीय लेन देन को एक किताब में लिख लेते हैं। और किताब में लिखना ही क्या कहलाता है भैया, पुस्तपालन कहलाता है। सर जी तो बड़ा आसान बता दिया आपने, सर जी हमें तो याद हो गया, वित्तीय लेन देन को क्रमबद्ध तरीके से पुस्तकों में लिखना पुस्तपालन कहलाता है। वित्तीय लेन देन को क्रमबद्ध तरीके से पुस्तकों में लिखना पुस्तपालन कहलाता है। सर आनंद आ गया। अच्छा सर, अच्छा सर, इसकी कोई डेफिनेशन बताओगे क्या, टिपिकल सी? हाँ भैया, सिंपल सी डेफिनेशन मैंने आपको बता दी, आप उसे कॉपी पर लिख लो। व्यवसाय के वित्तीय लेन देन को क्रमबद्ध तरीके से पुस्तकों में लिखना पुस्तपालन कहलाता है। ये तो ही बिल्कुल सिंपल डेफिनेशन, हंड्रेड परसेंट नंबर मिलेंगे, कोई टीचर नहीं काट सकता। एक हुई थोड़ी सी टिपिकल डेफिनेशन। पुस्तपालन वह प्रक्रिया है जिसके माध्यम से किसी भी संस्था एवं व्यवसाय के सभी वित्तीय लेन देन को, कौन से बेटा, वित्तीय लेन देन को पुस्तकों में नियमबद्ध तरीके से लिखा जाता है या क्रमबद्ध तरीके से लिखा जाता है। हाँ जी बेटा, अब आप बोलोगे कि सर ये पुस्तपालन तो समझ में आ गया, फिर ये लेखांकन क्या होता है सर? बेटा लेखांकन क्या है इसकी अगर चर्चा करें तो देखो भैया, लेखांकन की बात करते हैं। लेखांकन क्या होता है बेटा? पुस्तपालन तो लेखांकन का पार्ट है, मीनिंग जो काम हमने पुस्तपालन में किया ना बेटा वो भी लेखांकन ही है। यानी कि पुस्तपालन के साथ साथ वित्तीय लेन देन को किताबों में लिखना है, प्लस अब उनकी सहायता से लाभ हानि ज्ञात करना है, प्लस उस लाभ हानि को मालिकों को सूचना देनी है कि इतना हमें लाभ हुआ, इतना हमें हानि हुई। इन तीनों चीजों को मिला दो तो ये लेखांकन बन गया बेटा। यानी कि पुस्तपालन में सिर्फ चीजों को क्या था, किताबों में लिखना पुस्तपालन था। लेखांकन क्या है, चीजों को किताबों में लिखना, फिर उसका विश्लेषण करके, उसकी स्टडी करके लाभ हानि ज्ञात करना, और लाभ हानि ज्ञात करने के बाद उसे मालिकों को उसकी सूचना देना, दैट इज कॉल्ड लेखांकन। तो लेखांकन बेटा पुस्तपालन से थोड़ा सा बड़ा होता है। पुस्तपालन समझ लो इत्तू सा है तो लेखांकन थोड़ा सा बड़ा है। पुस्तपालन में सिर्फ चीजों को लिखना था, लेखांकन में चीजों को लिखा, लिखकर उसका विश्लेषण करके लाभ हानि निकाला, लाभ हानि मालिकों को बता दी। बस हमारे पास क्या हो गया भैया, लेखांकन हो गया, लेखांकन हो गया। सर जी डेफिनेशन क्या बनेगी, सही से डेफिनेशन पढ़ते हैं। तो सुनो बेटा डेफिनेशन हमने क्या लिखी, हमने लिखा है लेखांकन वह प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत एक व्यवसाय के सभी आर्थिक, आर्थिक मतलब बेटा वित्तीय, वित्तीय लेन देन की पहचान करके उन्हें पुस्तकों में लिखते हैं, विश्लेषण करके, विश्लेषण मतलब उसे पढ़कर उसके आधार पर लाभ हानि ज्ञात करते हैं तथा उसकी सूचना को उपयोगकर्ता यानी कि मालिकों को बताते हैं। ये थोड़ी टिपिकल सी लग रही है बेटा, तो आप मेरी बताई गई डेफिनेशन को कॉपी पर लिख सकते हो कि लेखांकन वह प्रक्रिया है जिसमें, जिसमें व्यवसाय के वित्तीय लेन देन को पुस्तकों में लिखकर, वित्तीय लेन देन को पुस्तकों में लिखकर उनका विश्लेषण कर लाभ हानि ज्ञात की जाती है तथा उसकी सूचना उपयोगकर्ता अथवा मालिक को दी जाती है। वित्तीय लेन देन को पुस्तकों में लिखकर उसका विश्लेषण कर लाभ हानि ज्ञात की जाती है तथा उसके आधार पर लाभ हानि ज्ञात की जाती है तथा ये सूचना मालिकों को दी जाती है। बस लेखांकन भी खत्म। देखो कितना सिंपल सा लेखांकन हो गया। पहले चीजों को लिखेंगे, फिर विश्लेषण करके लाभ हानि निकालेंगे, फिर उस लाभ हानि की सूचना मालिकों को दे देंगे। हमारे पास क्या आ गया भैया, ये हमारे पास आ गया है लेखांकन। अच्छा, पुस्तपालन क्या था? पुस्तपालन से चीजों को लिखना लिखना था बेटा, है ना। वित्तीय लेन देन को पुस्तकों में क्रमबद्ध लिखना पुस्तपालन है। देखो कितना आसान, पुस्तपालन भी हो गया, लेखांकन भी हो गया। अब अगली क्लास में हम पढ़ेंगे पुस्तपालन तथा लेखांकन में अंतर। तो ये क्लास हम यहीं पर खत्म करते हैं। छोटी सी क्लास थी, लेकिन मुझे यकीन है कि आपको पूरी क्लास समझ में आई होगी। अगर आई तो कमेंट में जरूर लिखना कि सर आपकी क्लास हमें पूरी तरह से समझ में आ गई है, सर अगली वीडियो भी जल्दी जल्दी अपलोड करते रहना। तो तुरंत अगली वीडियो आपको मिल जाएगी, आप नीचे चेक कर सकते हैं।